नमस्कार आप देख रहे हैं अलाइफ 24 निउस अध्यापक दोरा दी गए सेख एक छात्र के जीवन को बदल कर रख देती है इसी सेख से छात्र अपने जीवन की नियो रखता है और जीवन की कसोटी पर खरा उतरता है इन्ही मुद्व पर बात करने के लिए अलाइफ 24 के सम्मादाता विशाल सकसेना अलीगर से सीसी एस पब्लिक स्कूल पहुचे और वहां के प्रधानाचार से बाचीत की देखिए इस बाचीत के कुछ अल्श अलाइफ 24 न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ विशाल सकसेना आज हम मौजूद हैं सीसी एस पब्लिक स्कूल में और हमारे साथ में प्रधानाचार जी मौजूद है गौरब कुमार जी जिनसे हम बात करेंगे सीक्षा पर दीपा बली का अब दीपाव सीक्षा प्रणाली कहां तक तक सुधरी है और क्या कि सुधार हो सकते हैं, इन पर हम चर्चा करेंगे आपका बहुत स्वागत है आज के करकेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग कि वो सभी गार्जन बच्चों की तरफ प्रेत हों एक विद्याले में बच्चों को भेजने से ही काम नहीं चलता है वो बच्चों को घर पर भी वो मैंटेन करेंगे तो उससे जो है सेक्षार प्राणिम काफी सुधार आएगा अच्छा दीपावली का सर समय नज्जीक है क्य पूरी उत्तरप्रदेश के वासियों को सभी को दीपावली के हार्दिक सुभकामना देना चाहता हूं और मैं बच्चों को यही संदेश देना चाहता हूं कि दीपावली का अफसर है ज्यादा पटागिना चलाएं क्योंकि हानिकारग भी होती है काफी से पॉश्यन भी फै है कि मैं बच्चों को बहुत अच्छे मुकाम तक लेके जाऊं और मैं पचले करें कि मेरे बच्छे काफी आगे तक गये धा looked लिए मैं और मैं यह बहुत प्रयास करने के मैं करते हैं और मैं यह बिस कि ःगे सब्से बच्चों को काफी आगे तक लिए निकोसिस करूंगा और क्या संदेश देना चाहेंगे और मैं बस यही जनता को संदेश देना चाहेंगा जो भी अपने बच्चों को पढ़ाएं वो एक दम यह मान सकता तो खतम हो गई लड़कियों को पढ़ाने वाली या भी जिन्दा है जी नहीं बिलकुल हमारे हाँ इस हीतर में देखा जा रहा है कि लड़कियों पर जयादा विसे दिया जा रहा है पहरे यह था कि बेटिशों को मत पढ़ाई यह पर लेकिन अब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाऊ जी चल रही है और काफी कारगार साबित हो रही है और आज म मारे साथ में गौरब कुमार जी प्रधानचार जी जिनका कहना है कि जब सरकार बदली है तो लोगों की सोच भी बदली है अब लड़कियों की संख्या जादा हो गई है और ये बहुत मैत्वपूर था क्योंकि पहले लड़कियों को घर से निकलने नहीं दिया जाता था और बहुत दुरबागिपूर बात थी अब हमारे देश में इस्तिती सुधरती जा रही है ये थी अली गर से हमारे समवादाता विशाद सकसेना की रिपोर्ट ऐसी खास खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे अलाइव 24 न्यूज देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे अलाइव 24 न्यूज चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाएं